राधे राधे एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब होली का आगाज़ होता है तो सबसे पहले याद आती है बुरकुलों की, यानी कि बड़कुल्लों की याद आती है। और ये मार्केट में भी मिल जाते हैं, लेकिन अगर आप बना सकते हैं तो आप इस प्रकार से बनाना शुरू करें। इसकी शुरुआत कैसे की जाती है, कैसे इसका शगुन किया जाता है और कब से किया जाता है, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बनाऊंगी। तो जहाँ पर भी आप बड़कुल्ले बना रहे हो वहाँ पर आप इस प्रकार से चौक पूर लें। चौक अपनी मर्ज़ी से आप जैसा चाहें वैसा पूर सकते हैं। आप यहाँ पर हल्दी से भी लीप सकते हैं, मैं गेरू से, लाल मिट्टी से लीप रही हूँ। खड़िया का, चूने का प्रयोग करके आप चौक बना लें। चौक बनाना बहुत ही कंपलसरी होता है। जैसे हम कोई भी शुभ कार्य करते हैं ना, तो चौक बना करके उसका शगुन करते हैं। तो बड़कुल्ला एक बहुत बड़ी पूजा में काम आता है, बिना इसके होली की पूजा अधूरी मानी जाती है। अगर आप बना सकते हैं तो बनाएं, नहीं तो मार्केट में भी बड़कुल्लों की मालाएं मिलती हैं, उन्हें लेकर के आप पूज सकते हैं। तो देखिए, मैंने आज इस प्रकार का चौक बनाया है। आप अपनी सुविधा के अनुसार चौकोर बना सकते हैं, गोल बना सकते हैं, जैसा भी आप बनाना चाहें। इस प्रकार से देखिए, खड़िया से हम इस तरह से सुंदर सा डिज़ाइन बना देंगे, अच्छे से सजा लेंगे। तो इन्हें कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि बुंदेलखंड में इन्हें बरूले कहा जाता है, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात में बड़कुल्ला कहते हैं, गुरली कहते हैं और कहीं पर गुलगुलिया कहते हैं और बुरकले आदि कई नामों से जाना जाता है। इसके बिना होली की पूजा संपूर्ण नहीं मानी जाती है। तो आजकल तो ऑनलाइन भी ये अवेलेबल हैं। तो इस तरीके से देखिए, हमने चौक बना लिया है। बीच में स्वास्तिक बना लें गणेश जी के प्रतिरूप, और यहाँ पर आटे से भी सुंदर सा सजा दें। तो इनको चौक पूरने के लिए हम हल्दी, आटा और यहाँ पर लाल मिट्टी जो होती है ना, गेरू, वो यूज़ करते हैं, खड़िया यूज़ करते हैं। तो चौक बना लें अच्छे से। चौक नहीं बना सकते हैं तो वहाँ पर आप पानी आदि से साफ़ करके हल्दी कुमकुम डाल करके भी शगुन कर सकते हैं। तो ये किसी शुभ दिन बनाना स्टार्ट किया जाता है, क्योंकि बहुत बड़ी पूजा में इनका प्रयोग होता है। तो शुक्ल पक्ष जो आता है, फागुन मास के शुक्ल पक्ष से इसकी स्टार्टिंग होती है, यानी कि जब अमावस के बाद में जब चांदन आती है, यानी कि चंद्रमा जब अपनी कलाओं में बढ़ता है, तब से बनाने स्टार्ट किए जाते हैं। तो देखिए, गणेश जी का हम पूजन करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हल्दी कुमकुम अर्पित करेंगे, वस्त्र रूपी कलावा और पुष्प अर्पित करेंगे। उसके बाद में हम गोबर लेते हैं। गाय का गोबर मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा रहता है, नहीं मिलता है तो आप भैंस के गोबर से भी बना सकते हैं, लेकिन गाय का गोबर ज़्यादा शुभ माना जाता है। और हाथ में आप चाहें तो ग्लव्स आदि पहन करके भी इसे बना सकते हैं। बुरकुले कई तरीके के बनाए जाते हैं, जैसे आपके यहाँ पर बनाए जाते हों आप उस प्रकार के बना सकते हैं। दोस्तों, होली से रिलेटेड बहुत सारी videos मैंने चैनल पे अपलोड की हुई हैं, उसकी प्लेलिस्ट का link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आपको संपूर्ण जानकारी होली की पूजन से related चाहिए, बुरकुलों से related चाहिए तो वो आपको उन videos में मिल जाएगा। तो उन इस प्लेलिस्ट को आप एक बार ज़रूर चेक करें, चेकआउट करें, विजिट करें हमारे चैनल को। चैनल पसंद आता है, videos पसंद आती हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस तरीके से देखिए, आज मैं गोल गोल बुरकुले बना रही हूँ। शगुन के पाँच, सात, ग्यारह बुरकुले बनाए जाते हैं स्टार्टिंग में।
और इसके लिए सबसे ज़्यादा शुभ दिन माना जाता है फुलेरा दौज, यानी कि फागुन शुक्ल पक्ष के द्वितीय तिथि को फुलेरा दौज होती है। उस दिन बहुत ही शुभ मुहूर्त होता है, क्योंकि उस दिन अबूझ मुहूर्त होता है, राधे कृष्ण का पूजन होता है, तो उस दिन से आप बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। और ये ग्यारस तक ही बनाए जाते हैं। शुक्ल पक्ष की जो एकादशी आती है, ग्यारस आती है, तब तक ही बनाए जाते हैं, उसके बाद बुरकुले नहीं बनाए जाते। इस प्रकार से देखिए बुरकुलों को भी हमने हल्दी कुमकुम से यहाँ पर टीक दिया है, पूजन कर दिया है। आप चाहें तो मेहंदी से भी टीक सकते हैं और फूल अर्पित कर दिए हैं और प्रार्थना करेंगे। दोस्तों, जब शगुन के बड़कुल्ले बनाए जाते हैं तभी ये पूजन किया जाता है। इसके बाद आप कभी भी और बड़कुल्ले बना सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बड़कुल्लों की आवश्यकता होती है और कई प्रकार के तरह तरह के बड़कुल्ले होली पूजन के लिए बनाए जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।